हेलो बच्चों, स्वागत करता हूं आप सबको। तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं पैसे को रुपए में कैसे परिवर्तन करते हैं और कितना पैसे का एक रुपया होता है, या फिर रुपया को हम पैसे में बदलना है या फिर पैसे को रुपया हम कैसे बदल सकते हैं, इस सारा चीज़ यहाँ पे डिस्कस करेंगे। वीडियो के अंत तक बने रहिए और जो चीज़ यहाँ पे आपको दिखेगा, जो चीज़ आपको यहाँ पे सीखने को मिलेगा, वो चीज़ अपने कॉपी में लिख के रखिए, ठीक है। सो पैसे को रुपये में बदलने का, परिवर्तन करने का तरीका मैं आपको यहाँ पे सिखा रहा हूँ। तो पहले जान लेते हैं, कुछ पॉइंट को जान लेते हैं। पहला पॉइंट क्या है, 100 पैसे का एक रुपया होता है, ठीक है। कितना पैसे का एक रुपया होता है, 100 पैसे का एक रुपया होता है। अगर एक पैसे को रुपया में बदलना होगा तो क्या करेंगे, एक पैसे बराबर एक बटे सौ कर देना है, एक पैसे बराबर एक बटे सौ रुपया, ठीक है, ये ध्यान रखना है। सो एक पैसे को मतलब अगर मान लीजिए यहाँ पे पाँच पैसा है, पाँच पैसा है, सो पाँच पैसा को हम रुपया में बदलने का क्या करेंगे, पाँच बटे सौ कर देंगे, पाँच बटे सौ कर देंगे, ये मतलब है, ठीक है। इसका मतलब इस तरह से आप कर दोगे। अगर दस पैसा है तो दस पैसा को आपको रुपया में बदलना है, क्या है, दस बटे सौ कर देना है, ठीक है। कितना कर दोगे, दस बटे सौ कर देना है। सो यही है। सो एक पैसा को रुपये में बदलने के लिए क्या कर रहे हो आप, फॉर्मूला आपको एक बटे सौ, ये दो चीज़ को याद रखेंगे तो आपका पैसा को रुपए में बदलना या फिर रुपए को पैसे में बदलना आपके लिए आसान हो जाएगा, ठीक है। सो वीडियो का कुछ प्रश्न करके दिखाऊंगा आपको, प्रश्न शुरू करते हैं आज का। तो ओके, सो पहला प्रश्न देखिए, पहला प्रश्न जो आपका प्रश्नावली 2.3 का है, क्वेश्चन नंबर 4 का जो प्रश्न है उसको हम कैसे करेंगे यहाँ पे आपको दिखाऊंगा, आप इसी हिसाब से आगे वाला प्रश्न को कर लेना है, ठीक है। सो रुपए में व्यक्त करो, किसमें व्यक्त करना है, रुपए में व्यक्त करना है। आपको नंबर दिया है पाँच पैसे, अभी थोड़ा देर पहले हमने दिखाया था, पहले पाँच पैसे को रुपए में बदलना है, तो कैसे सॉल्व करेंगे, एक सौ पैसे बराबर एक रुपया, एक सौ पैसे बराबर क्या होता है, एक रुपया, तो फिर पाँच पैसे बराबर कितना होगा, पाँच बटे सौ रुपया, ठीक है ना, पाँच बटे सौ रुपये या रुपया, ठीक है। सो पाँच को हम एक सौ से भाग करेंगे, देखिए ये चीज़ आपको समझना है, पाँच को एक सौ से भाग करेंगे, ये नीचे क्या है, पाँच को एक सौ से भाग कर रहे हैं, सो एक सौ में कितना जीरो है, दो जीरो है, सो आपको काउंट करना है एक दो, उसके बाद पॉइंट लगेगा, दो संख्या के बाद पॉइंट लगेगा, तो यहाँ पे कुछ नहीं है मतलब जीरो, सो दो जीरो है तो दो संख्या के बाद में पॉइंट लगेगा, मतलब पीछे से काउंट करना है एक दो, तो कितना आ गया जीरो पॉइंट जीरो फाइव रुपए, ठीक है, जीरो पॉइंट जीरो फाइव रुपए हो जाएगा पाँच पैसे को अगर हम रुपए में बदलते हैं, ठीक है, इस प्रकार से। तो इसको आप कॉपी में लिख लीजिए और समझ लीजिए, और इसी प्रकार का कुछ क्वेश्चंस भी आपको दूंगा सॉल्व करने के लिए। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, पाँच रुपये पाँच पैसे। देखिए पाँच रुपये पाँच पैसे को आपको किस में बदलना है, रुपए में बदलना है, वो ध्यान रखना है, ठीक है। सो पाँच रुपये तो ऑलरेडी रुपए में बदला हुआ है, पाँच पैसे को आप कन्वर्ट कर दीजिए। सो पाँच रुपये पाँच पैसे को हम कैसे लिख सकते हैं, पाँच रुपये प्लस पाँच पैसे कर सकते हैं ना, कर सकते हैं, इस तरह से कर दिया हमने। उसके बाद पाँच रुपये तो ठीक है, पाँच पैसे को हम कैसे बदलना है, पैसे को बदलने के लिए मैंने क्या बोला था, पाँच मतलब जितना भी पैसा दिया गया उसको ऊपर लिखना है, नीचे में हंड्रेड लिखना है, ठीक है, ऐसा हंड्रेड लिख दिया, पाँच इसको हंड्रेड लिखा, ठीक है, सो हंड्रेड लिखा। अब यहाँ पे और आपको यहाँ पे लिखा है हंड्रेड पैसे इक्वल टू वन रुपया, ठीक है, उसके बाद सो ये पाँच बटे जो सौ है, पाँच बटे सौ रुपये जो है, पाँच पैसे को हम पाँच बटे सौ रुपये लिख सकते हैं, पैसे को रुपए में लिख सकते हैं। सो इसके बाद पाँच रुपये प्लस इसको अगर हम बदल देते हैं, इसको हम पाँच बटे एक सौ को क्या लिख सकते हैं, पाँच बटे एक सौ को देखिए एक सौ में कितना शून्य है, दो शून्य है, एक दो, दो संख्या लेना है आपको, उसके बा उसके आगे में पॉइंट लगाना है, ठीक है। यहाँ पे पॉइंट लगा दिया, यहाँ पे और एक शून्य हम लिख सकते हैं। सो शून्य दशमलव जीरो फाइव, तो शून्य दशमलव जीरो फाइव हो गया, पाँच बटे एक सौ को शून्य दशमलव जीरो फाइव रुपये लिखेंगे, ठीक है। अब इसको प्लस कर दीजिए, पाँच को और जीरो पॉइंट जीरो फाइव को प्लस कर दीजिए, प्लस करने से कितना हुआ आया, फाइव पॉइंट जीरो फाइव रुपये आ गया, ठीक है। इस तरह से हम इसको सॉल्व करेंगे और साइड में आपको इसको भी लिख के रखना है, ओके, ये रिलेशन को भी लिख लिख के रखना है। तो ये इसको हमने सेकेंड वाला प्रश्न को आपको दिखाया कि कैसे हम करते हैं। थर्ड प्रश्न को देखेंगे। थर्ड प्रश्न भी बहुत बढ़िया प्रश्न है। थर्ड नंबर प्रश्न है फिफ्टी फाइव रुपए और 55 पैसे। देखिए 55 रुपए और 55 पैसे को क्या करना है, रुपए में बदलना है। तो इसको हम क्या लिखेंगे, 55 रुपए प्लस 55 पैसे, 55 रुपए और 55 पैसे। तो 55 को हम कैसे लिख सकते हैं, 55 तो पैसे है, 55 बटे एक सौ लिख सकते हैं, ठीक है, 55 बटे एक सौ लिख सकते हैं। और ये चीज़ ध्यान देना है आपको, 55 बटे एक सौ लिख दिया। अब ये दशमलव क्या लगेगा, देखिए दो संख्या, दो जीरो है तो एक दो, दो संख्या हो गया, इसके आगे में दशमलव लग जाएगा, इसके आगे में यहाँ पे हम दशमलव लिखेंगे, ठीक है। तो उसी प्रकार के 55 बटे एक सौ को हमने क्या कर दिया, 0.05 कर दिया, 0.05 कर दिया, सॉरी 0.55, 55 है ना, 0.55 कर दिया इसको। सो अब इसको जोड़ना है 55 और 0.55, 55 आपने लिखा, उसके साथ में कितना जोड़ना है, 0.55 या पॉइंट है, उसको आपको क्या लिखना है, zero point zero point five five जोड़ना है। ध्यान रखिए पॉइंट के सीधा सीधी पॉइंट लिखना है, कैसे जोड़ना है। सो यहाँ पे जीरो, यहाँ पे जीरो, अब इसको जोड़ देना है। जोड़ने के बाद क्या संख्या आएगा, जीरो में पाँच जोड़ा पाँच हो गया, ठीक है। सो ये फिर जीरो में पाँच जोड़ा पाँच हो गया, अच्छे से नहीं लिख पा रहा हूँ, पाँच हो गया। ये दशमलव का सीधा सीधी दशमलव दे देंगे, उसके बाद पाँच और इधर में भी पाँच आ गया, पचपन आ गया, पचपन दशमलव पाँच पाँच। तो पचपन दशमलव पाँच पाँच जोड़ देने से कितना आएगा, पचपन दशमलव पाँच पाँच रुपए आ जाएंगे। सो इस प्रकार से हम इसको सॉल्व करते हैं। तो बच्चों आज मैंने यहाँ पे दिखाया, बहुत छोटा वीडियो मैंने बनाया और इसमें आपको समझाने की कोशिश किया कि हम रुपए को पैसे में कैसे बदलते हैं या फिर पैसे को रुपए में अगर बदलना आएगा तो आप कैसे कर सकते हैं, ये सारा चीज़ यहाँ पे मैंने बताया। सो होप आप कॉपी में इसको लिख लेंगे और ये चीज़ समझ में आया होगा, आशा करता हूँ। और अगले वीडियो में आपसे फिर से मिलूंगा। अभी के लिए इतना ही। Thank you for watching, God bless you.